Basic computer का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Basic Computer के दो मतलब निकल सकते हैं। एक तो हम कई बार कहते हैं कि उसको Basic Computer आना चाहिए, तो इसका मतलब तो ये है कि उसको Computer की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, यानी कि उसे Computer को ऑन ऑफ करना आना चाहिए और उसमें जो नॉर्मल काम है जैसे वेब ब्राउजिंग है या कुछ एप्लीकेशंस को खोलना या नोटपैड पर या जो छोटे मोटा जो काम है Computer पर वो कर सके, तो उसको Basic Computer कहते हैं। या Basic Computer में आपको एक्सेल आना चाहिए या आपको एम एस ऑफिस पूरा आना चाहिए, तो ये सब चीज़ें अगर आपको आती हैं तो इसका मतलब आपको Basic Computer आता है। पर अगर हम थोड़ी टेक्निकल लैंग्वेज में बात करें कि Basic Computer होता क्या है, तो Basic Computer का मतलब होता है कि कोई भी ऐसा डिवाइस, कोई भी ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो बेसिक कंप्यूटिंग का काम कर सकता है उसको Basic Computer कह सकते हैं, जिसमें एक सीपीयू हो, एक रैम हो, एक स्टोरेज डिवाइस हो और एक आपका मॉनिटर हो, एक उसका कीबोर्ड हो, एक माउस हो, तो ये आपका एक Basic Computer बन जाता है। तो Basic Computer मतलब कि जो आपके नॉर्मल काम कर सकता है, आम रोज़मर्रा के जो काम जिस Computer पर कर सकते हैं उसको भी आप एक Basic Computer कह सकते हैं। फिर Computer थोड़ा सा एडवांस्ड Computer की आप बात करें तो उसकी जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो और बेहतर हो सकती हैं, तो उसको हम एडवांस्ड Computer कह सकते हैं। या फिर आजकल सुपर Computer भी आते हैं जो बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शंस, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशंस एक साथ कर सकते हैं, तो उनको आप फिर एडवांस्ड Computer कह सकते हैं। तो Basic Computer का दो तरीके से आप मतलब समझ सकते हैं। एक तो जो Basic Computer वाला काम कर सकता है उस Computer को Basic Computer कहते हैं, और एक जो Basic Computer नॉलेज की बात होती है तो उसको हम कहते हैं जिसको बेसिक जो है Computer पर काम आता हो, यानी बेसिक वो Computer पर किसी सॉफ्टवेयर को खोल सकता हो, उसे बंद कर सकता हो, या एम एस वर्ड या इन सब चीज़ों को एक्सेस कर सकता हो, उसे रैम का पता हो, उसे हार्ड ड्राइव का या इन सब चीज़ों का पता हो और इनको बेसिक वो मैनेज कर पाए, तो उसको हम Basic Computer कह सकते हैं। इसके बारे में और डिटेल से आपकी स्क्रीन पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिसे आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।